नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अफ्रीकी देश सूडान में लड़ाई के बीच रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। सऊदी अरब ने शनिवार देर रात सूडान में फंसे एक सौ अट्ठावन लोगों को सुरक्षित निकाला। इनमें कई भारतीय भी शामिल हैं। वहीं रविवार सुबह अमेरिका ने खार्तूम में स्थित अपनी एम्बेसी के स्टाफ को सुरक्षित निकाल लिया। अमेरिकी मीडिया सीएनएन ने एक अधिकारी के हवाले से बताया कि एम्बेसी के सत्रह डिप्लोमेट्स और उनके परिवार को सुरक्षित निकालने के लिए मिलिट्री के एयरक्राफ्ट में एयरलिफ्ट किया गया। सूडान में तख्तापलट के लिए सेना और पैरामिलिट्री के बीच नौ दिन से लड़ाई जारी है। यहाँ पंद्रह अप्रैल के बाद से हालत बिगड़ते जा रहे हैं। इसके चलते रेस्क्यू ऑपरेशन में काफी दिक्कतें आ रही है। स्वास्थ्यकर्मी भी घायलों तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। एक अधिकारी ने बताया कि अमेरिकी एम्बेसी को फिलहाल के लिए बंद कर दिया गया है। यहाँ सभी काम रोक दिए गए हैं। सूडान में अमेरिकी दूतावास के काम दोबारा कब शुरू किए जाएंगे, इस बारे में भी नहीं बताया गया। वहीं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक पंद्रह अप्रैल तक लड़ाई में चार सौ लोगों की मौत हो चुकी है। करीब पैंतीस सौ लोग घायल हुए थे। इधर भारतीयों को सुरक्षित वापसी को लेकर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अठारह अप्रैल को सऊदी के foreign minister Faisal bin Farhan Al Saud से बातचीत की थी। इसके बाद सऊदी अरब के विदेश मंत्रालय ने शनिवार को कहा कि भारतीयों के साथ ही बारह मित्र देशों के लोग सूडान से सुरक्षित रूप से पहुंच चुके हैं। सऊदी अरब ने जिन लोगों को सुरक्षित निकाला है, इनमें डिप्लोमेट्स और इंटरनेशनल ऑफिसर्स भी शामिल हैं। इनके साथ ही सऊदी अरब के इक्यानवे नागरिक भी स्वदेश पहुंचे हैं। निकाले गए भारतीयों की संख्या नहीं बताई गई है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।